We will talk about comparison now. So comparison दो तरीके से काम करता है, एक Positive वे में करता है, एक नेगेटिव वे में करता है। अब comparison को आप कितना समझते हैं ये उस पर डिपेंड करेगा कि comparison आपके लिए Positive वे में काम कर रहा है या नेगेटिव वे में काम कर रहा है। इसको अच्छे तरीके से समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। So let's take a negative side first. So negative side में क्या हो रहा है, आप ऐसा इमेजिन करो कि आपका कोई फ्रेंड है जिसकी अभी अभी लेट्स से शादी हुई है, वो शादी करके आया है, उसकी वाइफ बहुत खूबसूरत है। अचानक से आपके सभी दोस्त वहां बैठे हैं, उसकी वाइफ बहुत खूबसूरत है, सभी सोच ही रहे हैं, पर आप जानते हैं कि आपका एक और कोई थर्ड फ्रेंड है, उस फ्रेंड की वाइफ इससे भी ज्यादा खूबसूरत है। अब आपने कंपेयर कर दिया कि भाई तेरी वाइफ खूबसूरत है, पर वो जो एक्स वाई जेड बंदा है उसकी जो वाइफ है वो किसी एक्ट्रेस से कम नहीं, वो तो हीरोइन है। सो इसको आप अपने डिटेल में सोच सकते हैं। अब क्या होगा कि वो बंदा जितना खुश था, वो बंदा जितना खुश था, वो बंदा अब comparison ट्रैप में आ जाएगा अगर वो स्ट्रांग माइंडेड नहीं है तो। और अब उसको अपना जो अचीवमेंट है या उसकी वाइफ की जो खूबियां हैं वो उस लेवल पे फील नहीं होगी। सपोज कि आपने किसी बहुत ही अच्छे जॉब इंटरव्यू को क्रैक कर लिया और आपको आपकी एक्सपेक्टेड सैलरी भी मिल गई, ठीक है, लेट्स से कि वो कंपनी ज्वाइन कर ली और उसके बाद में आपका कोई फ्रेंड आपको उस कंपनी में मिल गया। अब उस कंपनी में जो आपका फ्रेंड है उससे आपने इनफॉर्मल कम्युनिकेशन स्टार्ट किया और बातों बातों में उस फ्रेंड ने आपको बताया कि उस, उसकी सैलरी क्या है, और अब आपको पता लगता है कि उसकी सैलरी आपकी सैलरी से काफी ज्यादा है, जबकि वो आपके लेवल पे काम कर रहा है। तो यहाँ आया comparison, यहाँ पे आती है comparison जो कि नेगेटिव वे में काम करता है, क्योंकि ये comparison आपको हीन भावना लेके आएगा, एक अनसेटिस्फेक्शन लेके आएगा, और ये अनसेटिस्फेक्शन धीरे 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 बहुत सारी चीजें करवा सकता है आपसे, अगर उसको आपने उस ट्रैप में आप ना फंसे और अगर आपने उसको ब्रेक नहीं किया तो। तो ये हुआ comparison का नेगेटिव साइड। किसी भी चीज को छोटा करना है उसको आप कंपेयर कर दो और वो चीज हो जाएगी छोटी। This is called negative side of comparison. तो आप अपने माइंड में क्या ऐसा negative comparison करते हैं खुद के लिए, खुद की चीजों के लिए, खुद के किसी भी एस्पेक्ट में, रिलेशन में या वर्क में या मे बी अचीवमेंट्स में, ये आप सोचिए। अगर करते हैं तो स्टॉप करिए। अब स्टॉप क्यों करना है वो आपको पता ही होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं comparison से ही हीन भावना पैदा होती है और उस वजह से धीरे धीरे वो सब चीजें गिल्ट या स्ट्रेस डिपेंड करता है कि आप कैसे लेते हैं, उस तरीके से वो कन्वर्ट होती जाती हैं जैसे जैसे आप डीप में जाएंगे। सो नाउ अब देखते हैं positive side of comparison. Let's say कि किसी स्टूडेंट का एग्जाम है। अब स्टूडेंट का एग्जाम है एक महीने के बाद, या लेट्स से कि आपको किसी बहुत ही बड़ी कंपनी का कॉल आ गया इंटरव्यू के लिए और आपने एक महीने का टाइम मांगा है और उन्होंने आपको दे दिया है।
अब आपको बहुत ही एक्साइटमेंट है, ओवरवेलम हो गया कि बहुत बढ़िया है, कॉल आ गया, अपॉर्चुनिटी आ गई, अब तो मैं तैयारी करूंगा और बहुत ही बढ़िया है, मेरी एग्जाम है, मैं प्रिपेयर कर लूंगा। लेकिन क्या हुआ, एक दो दिन बाद धीरे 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 ये जो एक मोटिवेशन था कि हाँ मैं कर सकता हूँ, आपको लगेगा कि अभी टाइम है, और अभी टाइम है की वजह से आपके एक दो दिन खराब हो जाएंगे, आपके एक दो दिन खराब हो जाएंगे, फिर आपको ऐसा लगेगा कि अरे यार ये तो बड़ी प्रॉब्लम होने लगी। और जैसे जैसे आप करीब पहुंचते जाएंगे, लेट्स से कि अभी एक महीने से 15 days only remaining now, let's say 15 days remaining now for your exam और maybe for your big company interview, right? उस केस में क्या होगा, आपका दिमाग बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं आपने टाल दिया या प्रोक्रेस्टिनेशन किया सपोज, उस केस में क्या हुआ, अब आपको लगा कि अरे बहुत कम दिन बचे हैं, ये तो बड़ी प्रॉब्लम हो गई। जो प्रॉब्लम छोटी थी, जिस चीज के लिए आप खुश थे कि अपॉर्चुनिटी आई है, अब वही आपके लिए एक प्रेशर बन गया। अब क्या हुआ, आपने एक बहुत बड़ी चीज बना ली अपने दिमाग में कि यार एग्जाम है, एग्जाम है, एग्जाम है, यार इंटरव्यू होगी उस कंपनी का, यार क्रैक ही करना है, प्रेशराइज कर दिया खुद को। अब आपको ये बड़ी प्रॉब्लम लगने लगी। लेकिन सोचिए यहाँ comparison कैसे काम कर सकता है। आज आपको ये प्रॉब्लम बड़ी लग रही है कि 15 दिन बचे हैं, आपकी एग्जाम है, या 15 दिन में आपका एक बहुत बड़ा इंटरव्यू है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। लेकिन सपोज थोड़ी देर के लिए सोचिए कि इससे ज्यादा, फॉर एग्जाम्पल कि आपकी फैमिली में आप किसी से बहुत प्यार करते हैं, जो आप, आप जिससे बहुत ज्यादा कनेक्ट करते हैं, उसकी बहुत ज्यादा तबीयत खराब हो गई, वो हॉस्पिटल में आईसीयू में एडमिट हो गया, लेट्स से कि वो वेंटिलेटर पे है। अब बताओ क्या बड़ी प्रॉब्लम है। अब क्या आपकी एग्जाम या आपका वो खास इंटरव्यू इससे बड़ी प्रॉब्लम है? नहीं है, क्योंकि अभी आपके सामने कोई comparison करने के लिए कोई दूसरी प्रॉब्लम नहीं है। इसीलिए ये जो प्रॉब्लम है एग्जाम की, या ये जो प्रॉब्लम है एक अच्छे इंटरव्यू को क्रैक करने की, उसको आपके दिमाग ने बड़ा बना दिया है। समझ में आया? तो दिमाग किस तरीके से काम करता है, आपकी थॉट प्रोसेस किस तरीके से काम करती है, इसको समझने की हम लोग यहाँ कोशिश कर रहे हैं। और जिस जिस भी ट्रैप में हम फंस सकते हैं उस ट्रैप से हमें फ्री होना है, यही हमारा टारगेट है। तो अभी आप Positive और नेगेटिव दोनों साइड, दोनों टाइप के comparison को समझ चुके हैं। कौन सा comparison आपके लिए यूजफुल है, अब उस चीज को भी आप समझ चुके हैं। आपको क्या करना है कि अपनी चीजों पे प्राउड फील करते रहना है, उसको कंपेयर किसी भी चीजों से नहीं करना है, तो आप हैप्पी भी रहेंगे और सेटिस्फाइड भी रहेंगे, सेटिस्फेक्शन की फीलिंग आपके मन में रहेगी, पीस रहेगी। और आपकी जो भी Problems है, उस जब भी आप उसके बारे में सोचें तो एक बार उससे किसी बड़ी प्रॉब्लम के बारे में जरूर सोच लीजिए, ताकि वो प्रॉब्लम आपके दिमाग में बड़ी ना बन पाए और आप उसको बड़े ही नॉर्मली टैकल कर लें, सॉल्यूशन ओरिएंटेड होकर आप उसको टैकल कर लें, पीसफुली टैकल कर लें। So this is our target, this is our learning for this video. Thank you so much, take care.